આજે આઈડીબીઆઈ બેંકમાં હિસ્સો વેચવા માટે જાન્યુઆરીમાં રોડ શો થશે અને નવી પોલિસીથી આઈડીબીઆઈ બેંકના રોકાણકારોને પણ લાભ થશે. સમગ્ર વિગતો જાણીએ સહયોગી લક્ષ્મણ રોય પાસેથી. लक्ष्मण, बताइए किस तरह की जानकारी मिल रही है आईडीबीआई के विनिवेश को लेकर?
जी, दरअसल आईडीबीआई बैंक को लेकर एक बड़ी खबर ये निकल कर आ रही है, जो सूत्रों से मुझे जानकारी मिली है विनिवेश विभाग के सूत्रों से, वो ये कि आईडीबीआई बैंक में सरकार जो हिस्सेदारी बेचना चाहती है, हिस्सेदारी बेचने की प्रक्रिया अब जो है सो काफ़ी एडवांस स्टेज पे पहुंच गई है और जनवरी के दूसरे हफ्ते में, यानी अगले महीने के दूसरे हफ्ते में इसके लिए रोड शो शुरू किया जा सकता है या फिर क्या शुरू किया जाएगा। और दूसरा, जनवरी के आखिर तक इसके लिए एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट निकाल दिया जाएगा। और विनिवेश विभाग के सूत्रों का ये भी कहना है कि रिजर्व बैंक से के साथ जो लंबा सलाह मशवरा चल रहा था, कंसल्टेशन चल रहा था, वो कंसल्टेशन भी आईडीबीआई बैंक का रिजर्व बैंक के साथ पूरा हो चुका है। और रिजर्व बैंक ने हाल ही में जो प्रमोटर की नई पॉलिसी निकाली है, उससे आईडीबीआई बैंक में स्टेक सेल को काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। बता दूं कि रिजर्व बैंक ने यह कहा था कि लॉन्ग टर्म में जो प्रमोटर है उनकी अधिकतम हिस्सेदारी 15% की बजाय वो 26% तक रख सकते हैं। इस बात का नोटिफिकेशन दिया था आरबीआई ने। इससे काफ़ी फायदा मिलेगा आईडीबीआई को। और एक महत्वपूर्ण बात और ये है कि आईडीबीआई में हिस्सेदारी बेचते वक्त एक सीमा तक private equity, financial institution, fintech कंपनियों को भी हिस्सेदारी ले, लेने की छूट दी जाएगी। और यहाँ बताना चाहूँ कि सरकार अपनी करीब 45% हिस्सेदारी और एलआईसी अपनी करीब 49% हिस्सेदारी आईडीबीआई बैंक में बेचना चाहती है।